हेलो बच्चो कैसे हो आप आज हम कफशा 4 गनित की वर्क सीट हल करेंगे उपविशय गुणा तो चलिए वर्क सीट हल करते हैं प्रशन एक दी गई वस्तों को पंक्तियों और स्थम्बों में व्यवस्तित करके लिखें संकेत कुल संख्या बराबर पंक्तियों की संख्या गुणा स्थम्बों की संख्या तो पहले चित्र में आप देख सकते हैं गुलाब के फूल दिये गए हैं तो यहाँ पर पंक्तियो की संख्या लिखेंगे चार स्थम्बों की संख्या 5 कुल फूल 4 गुणा 5 बराबर 20 दूसरे चित्र में स्टार बने हुए हैं पंक्तियों की संख्या 5 स्थम्बों की संख्या 5 कुल सितारे 5 गुणा 5 बराबर 25 चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्न दो दी गई वस्तों की संख् को पंक्तियों और स्थम्भों में अलग-अलग तरीकों से व्यवस्थित करके निम्न तालिका को पूरा करें एक आपके लिए क्या गया है संकेत पंक्तियों की संख्या गुणा स्थम्भों की संख्या तीस गैंदे यह हैं आपके लिए पहले से ही क्या गया है अब करते हैं 18 पैंसले तो इसको लिखेंगे अठार गुणा एक नो गुणा दो छे गुणा तीन दो गुणा नो तो इस प्रकार हम पंक्तियों और स्थंबों की संख्या में इसे व्यवस्थित कर सकते हैं अगला करते हैं 36 टॉफियां तो इसे लिखेंगे 36 गुणा 1, 18 गुणा 2, 12 गुणा 3, 9 गुणा 4, 40 बटन इसे करते हैं 40 गुणा 1, 20 गुणा 2, 10 गुणा 4, 8 गुणा 5 तो इस प्रकार हम इने पंक्तियों की संख्या और स्थंबों की संख्या में व्यवस्थित कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस्ण 3 बारंबार जोडविदी दुवारा निम्न प्रस्णों को हल करें एक आपके लिए किया गया है पहला आप देख सकते हैं 3 गुणा 2 बराबर 3 जमा 3 बराबर 6 तो यहाँ पर 3 को 2 बार लिखा गया है दूसरा करते हैं 2 गुणा 3 तो यहाँ पर 2 को 3 बार जमा करेंगे 2 जमा 2 जमा 2 बराबर 6 इसी परकार तीसरा करेंगे 6 गुणा 5 तो 6 को 5 बार जमा करेंगे तो बराबर आएगा 3 चोथा करेंगे 9 गुणा 7 तो 9 को 7 बार जमा करेंगे तो आएगा 63 चलिए अगला करते हैं प्रस्ण 4 चार्ट 1 में 5 और 8 के पहाड़ों को जोड़ करके 13 का पहाड़ा बना कर दिखाया गया है इसी तरह चार्ट 2 में 2 पहाड़ों को जोड़ करके 15 का पहाड़ा बनाते हुए तालिका पूरी करें तो आप देख सकते हैं चार्ट एक में 5 का पहाड़ा जमा 8 का पहाड़ा बराबर 13 का पहाड़ा बनाया गया है इसे तालिका में हम इस प्रकार पूरा कर देंगे चार्ट दो में हम यहाँ पर लिखेंगे 5 का पहाड़ा और 10 का पहाड़ा तो इन दोनों के जोड़ से 15 का पहा पहाड़ा साथ और आठ का पहाड़ा इत्यादी लिख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्ण पांच लंबी गुनन विदी का प्रियोग करके निम्न प्रश्णों को हल करें पहला 65 को 35 से गुणा करेंगे तो पहले हम 35 में 5 दाहिने हाथ की तरफ की संख्या से गुणा सुरू करते हैं 5 को पहले 5 से गुणा करेंगे 25 आएगा 25 का 5 लिखेंगे 2 को करेंगे 2 को हासिल लेंगे फिर 5 को 6 से गुणा करेंगे 5 चिक 31 और उसमें 2 जोडेंगे तो 32 तो यहां 32 तो यहां संख्या होई 325 अब इसी प्रकार 3 से गुणा करेंगे 5 की 35 का 5 बच्चों यह ध्यान रखना है पहली संख्या से गुणा करने के बाद जब दूसरी संख्या से गुणा करते हैं तो हम दाइने हाथ की जो पहली संख्या है उसके नीचे गुणा का निसान या जीरो लिखते हैं वहां हमें कोई संख्या नहीं लिखनी है तो इस प्रकार यह दोनों प्रस्न मैंने आपके लिए हल कर दिये हैं जिने देखकर आप आसानी से इने हल कर सकेंगे चलिए आगे बढ़ कौन कौन से तापमान डिग्री दिये गए हैं बच्चों आप इस थर्मामीटर को ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे इसमें डिग्री सेल्सेस और फारेन हाइट पर अलग अलग अंक दिये गए हैं तो यहां हम लिखेंगे फारेन हाइट पैमाने पर 94 से 108 तक अंक है सेल्सेस पैमाने पर 45 से लेकर 42 तक अंक हैं चलिए प्रेसन दो करते हैं प्रेसन दो हमारे सरीर का सामाने तापमान कितना होता है तो यहां लिखेंगे 37 degree Celsius या 98.6 degree Fahrenheit परस्न तीन अपने सरीर का तापमान मापकर नोट बुक में लिखो बच्चो यदि आपके घर में थर्मामीटर है तो आप सभी अपने अपने सरीर का तापमान मापकर अपनी नोट बुक में लिखेंगे आपके सभी दा के लिए मैं यहाँ अपने सरीर का तापमान मापकर नोट बुक में लिख रहा हूँ 37 degree Celsius परस्न चार यदि थर्मामेटर में मापने पर आपके सरीर का तापमान 100 degree Fahrenheit आता है तो इसका क्या अर्थ है तो इसका अर्थ होता है कि हमें बुखार है तो बच्चो यह वर्कशीट यहां कम्पलीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नौलेज किंगडम थैंक यू